जम्मु कश्मीर में सुरक्षा वलों ने आतंकी साज़श का परदा फाश किया है आपको बता दे कि सुरक्षा बलों ने अवन्ती पारा इवाचे से आतंकी संगठन अल्बद्र से जुडे चार आतंकियों को पकड़ा है इलाके में सर्च उप्रेशन के दोरान सेना को ये काम्याभी हासिल हुई है बता दे कि 12 मूला में आतंकियों के छिपे होने की सूचना पर सेना और पुलिस सर्च उप्रेशन चला रही है इस दोरान आतंकियों ने सुरक्षा बलो पर फाइरिंग भी की सेना द्वारा उसका मूँ तोड जवाब भी दिया गया पुलिस ने बताया कि इलाके में आतंकियों की मौजूदगी की सूचना पर पुलिस ने CRPF के साथ मिलकर सर्च ओप्रेशन चलाया पुलिस के मताबिक पकड़े गए आतंकियों की पहचान यावर अजीज डार सजद एहमद पार्रे आबिद मजीद शेक और शौकत एहमद डार के रूप में हुई है पुलिस का कहना है कि जाच अभी चल रही है मामले में और भी गिरफ्तारिया हो सकती है यहाँ आपको बता दे चले कि सुरक्षा बलों ने 13 दिसंबर को पुंच में जम्मू इन कश्मीर गजनवी फोर्स के दो आतंकी मार गिराए थे और एक आतंकी को पकड़ लिया था 17 दिसंबर को आतंकीयों ने अनंतनाग जिले के बिजबिहाडा इलाके में सुरक्षा बलों को निशाना बनाते हुए ग्रेनेड हमला किया था इस हमले में CRPF का एक जवान घायल हो गया था 18 दिसंबर को अनंतनाग में सुरक्षा बलो पर आतंकियों ने हमला किया था जवारों ने जवाबी फाइरिंग शुरू की तो आतंकी भाग निकले थे 20 दिसंबर को अनंतनाग में सेंटरल रिजर्व पुलिस फोर्स के काफिले पर आतंकियों ने हमला कर दिया था बतादे चुले कि सेना ने जमू कश्मीर में आतंकी साजिश का परदा फाश कर चार आतंक वादियों को पकड़ा है अभी जाज जारी है और भी आतंकी पुलिस के हत्ते चड़ सकते हैं ऐसे ही लेटेश को परेपाने के लिए बेल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवारी पर जारी है फेस वादिश बेंके लिए और जारी आतंकी परदेश ऑ्रूमटप्राइब कर आते हमारी चैनल को परेपाने को पर दो सकते हैं